Hard Hitting Vlogs. Hello friends, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है गरीबी हटाओ के नारे से लेकर कोई भूखा नहीं सोएगा के नारे तक। बावन साल में बदले बारह पीएम, इंदिरा से मोदी तक सियासी मोहरा बना रहा गरीब। दोस्तों, इंदिरा गांधी से लेकर मोदी तक बावन साल में बारह प्रधानमंत्री बदल गए, लेकिन गरीब सियासी मोहरा ही बनकर रह गया। आंकड़ों की बाजीगरी में कभी गरीबी कम हो जाती है तो कभी बढ़ जाती है। वर्ष था 1971। चुनावी सरगर्मी के बीच तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। इंदिरा का ये स्लोगन इतना लोकप्रिय हुआ कि वो एक मजबूत प्रधानमंत्री बन गई। दोस्तों, संसद में बजट पेश करते हुए मोदी सरकार के वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार का एक ही लक्ष्य है, देश में कोई भी गरीब भूखा नहीं सो पाए। दरअसल इस स्लोगन के जरिए सरकार 80 करोड़ लोगों को एक साथ साधना चाहती है। इंदिरा गांधी से लेकर मोदी तक बावन साल के सियासी सफ़र में भारत को बारह प्रधानमंत्री मिले, लेकिन गरीबी और भूख का मुद्दा जस का तस है। सभी प्रधानमंत्रियों ने गरीबी हटाने के पुरजोर दावे किए, लेकिन देश में गरीबी कितना हटी ये आंकड़े तक ही सीमित है। 2022 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट के मुताबिक भुखमरी के मामले में भारत दुनिया के 121 देशों में 107वें नंबर पर है। हालाँकि आंकड़ों को सरकार ने पूरी तरह से खारिज कर दिया है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। 2011 में भी हंगर इंडेक्स के दावे को सरकार ने खारिज कर दिया था। देश में चुनावी मुद्दा बन चुकी गरीबी बजट आने के बाद एक बार फिर सुर्खियों में है। दोस्तों, पहले जानते हैं 1971 में गरीबी का आंकड़ा क्या था। 1971 की जनगणना के अनुसार भारत में उस वक्त करीब चौवन करोड़ आबादी थी, जिसमें से सत्तावन परसेंट लोग गरीबी रेखा के नीचे थे। देश में छियासठ फीसदी लोग अनपढ़ थे। ग्रामीण से ज़्यादा शहरी आबादी गरीबी रेखा के नीचे जीवन बसर कर रही थी। 1962 में चीन और 1965 में पाकिस्तान से युद्ध की वजह से अनाज की भारी कमी हो गई थी, जिससे कुपोषण के मामले भी बढ़ गए थे। दोस्तों, अब बताते हैं गरीबी का आंकड़ा क्या है। वर्ष 2020 में यूएनओ की संस्था यूएनडीपी ने एक रिपोर्ट जारी की थी। रिपोर्ट के मुताबिक भारत की कुल 135 करोड़ आबादी में से 22 करोड़ लोग अब भी गरीबी रेखा के नीचे हैं। दुनिया में गरीबों की संख्या मामले में भारत का स्थान सबसे ऊपर है। हालाँकि रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में पिछले 20 साल में 40 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं। दोस्तों, महामारी के काल के बाद 2022 में आई ग्लोबल हंगर इंडेक्स की सूची में फिर से सरकार की टेंशन बढ़ा दी। भुखमरी मामले में भारत का स्थान 121 देशों में 107वें नंबर पर था। रिपोर्ट में कहा गया था कि महामारी के बाद पाँच करोड़ साठ लाख भारतीय फिर से गरीबी रेखा के नीचे आ गए हैं। दोस्तों, बुनियादी ज़रूरतों को अपनी कमाई से पूरा नहीं कर पाने वाले लोग या समूह गरीबी रेखा के नीचे आते हैं। इसको लेकर दुनिया भर के अलग अलग देशों में अलग अलग मापदंड तैयार किए गए हैं। विश्व बैंक के मुताबिक रोजाना करीब 130 रुपये नहीं कमाने वाले लोग गरीबी रेखा के नीचे आते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने गरीब की गरीबों का चार गरीबी का चार पैमाना बताया है, जिसे पूरा नहीं कर पाने वाले लोगों को गरीब माना जाता है। नंबर एक, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की उपलब्धता। नंबर दो, टेक्नोलॉजी तक पहुंच। नंबर तीन, काम के अवसर, सैलरी और काम का ढंग। नंबर चार, सामाजिक सुरक्षा। दोस्तों 1970 आते आते इंदिरा गांधी के खिलाफ कांग्रेस के पुराने नेताओं ने मोर्चा खोल दिया था। के कामराज, मोरारजी देसाई जैसे नेताओं ने मिलकर अलग से कांग्रेस बना ली। 1971 के चुनाव में इंदिरा गांधी और कांग्रेस के पुराने नेताओं के बीच कांटे की लड़ाई चल रही थी। इसी बीच एक रैली में इंदिरा ने कहा, कोट, वे कहते हैं इंदिरा हटाओ, मैं कहती हूँ गरीबी हटाओ, अनकोट। इंदिरा का गरीबी हटाओ का स्लोगन काम कर गया और लोकसभा की 518 सीटों में से तीन सौ बावन सीटों पर इंदिरा गांधी को जीत साबित हुई। दोस्तों, राजनीति मझधार में फंसी इंदिरा को गरीबों ने संजीवनी दे दी थी। दोस्तों 1977 में आपातकाल खत्म होने के बाद मोरारजी देसाई की सरकार बनी। देसाई ने काला धन खत्म करने के लिए नोटबंदी की और एक हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार के नोट बंद करने के आदेश दिए। नोटबंदी का ज़्यादा असर तो नहीं हुआ, लेकिन मोरारजी देसाई की सरकार जल्दी गिर गई। मोरारजी के बाद चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बने, लेकिन वे भी ज़्यादा दिनों तक पद पर नहीं रहे। दोस्तों, इंदिरा गांधी की हत्या के बाद राजीव गांधी को कांग्रेस और देश की बागडोर मिली। राजीव प्रधानमंत्री बनने के बाद कई क्रांतिकारी फैसले लिए, जिसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रमुख था। राजीव ने घूसखोरी को बड़ा मुद्दा बनाया और कहा कि सरकार सौ रुपये भेजती तो आम लोगों के पास उन्नीस रुपये ही पहुंचते हैं। राजीव का ये भाषण खूब लोकप्रिय हुआ और कई राज्यों में कांग्रेस को इसका फायदा भी मिला। दोस्तों, अब बताते हैं आपको मंडल कमंडल के बीच नरसिम्हा राव का उदारीकरण की नीति। 1990 के शुरुआती दौर में भारत राजनीति की स्थिरता से अस्थिरता से गुजर रहा था। 1991 में राजीव गांधी की हत्या के बाद कांग्रेस की सरकार बनी और नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री बने। मंडल कमंडल के इस दौर में भारत का विदेशी खजाना पूरी तरह खाली होने के कगार पर था। राव ने मनमोहन सिंह को वित्त मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी। सिंह उदार उदारीकरण की नीति लेकर आए, जिससे भारत आर्थिक कंगाल होने से बच गया।
नरसिम्हा राव सरकार ने मिड डे मील जैसी योजना की शुरुआत की। इसमें प्राथमिक वर्ग के बच्चों को स्कूल में एक समय का भोजन दिया जाता है। दोस्तों, अब आते हैं अटल बिहारी वाजपेयी की अंत्योदय योजना के ऊपर। 1999 में सियासी उठापटक के बाद अटल बिहारी वाजपेयी भारत के प्रधानमंत्री बने। गरीबी के आंकड़ों में कोई ज़्यादा परिवर्तन नहीं आया था। अटल सरकार ने गरीबों को राहत देने के लिए अंत्योदय अन्न योजना और ग्रामोदय रोजगार जैसी कई योजनाएं शुरू की। इन योजनाओं का धरातल पर जरूर जरूर कुछ प्रभाव दिखा, लेकिन गरीबों की संख्या में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं हुआ। 1993 में भारत में जहां पैंतालीस फीसदी लोग गरीब थे, वहीं 2004 में यह आंकड़ा 37 फीसदी के पास पहुंच गया। दोस्तों 2004 में कांग्रेस गठबंधन की सरकार बनने के बाद मनमोहन सिंह को देश का प्रधानमंत्री बनाया गया। सिंह ने गरीबी हटाने के लिए मनरेगा योजना की शुरुआत की। इस स्कीम के तहत ग्रामीण लोगों को साल में 100 दिन का निश्चित रो-, रोजगार देने की बात कही गई। मनमोहन सिंह सरकार की योजना खूब लोकप्रिय हुई और 2009 में दोबारा चुनाव जीतने में भी मददगार साबित हुई। 2013 में मनमोहन सिंह सरकार फूड सिक्योरिटी कानून लाई। इसके तहत 80 करोड़ लोगों को खाद्य सुरक्षा के तहत कम दाम पर 5 किलो अनाज देने की घोषणा की गई। दोस्तों 2014 में बीजेपी गरीबी और महंगाई को मुद्दा बनाकर केंद्र की सत्ता में आई। 2014 के चुनावी रैलियों में पीएम कैंडिडेट नरेंद्र मोदी खुद को गरीब का बेटा बताते रहे। सत्ता में आने के बाद शुरुआती सालों में गरीबी हटाने के लिए कई दावे किए गए। मसलन 2022 तक सबको आवास और किसानों की दोगुनी आय करने की घोषणा। लेकिन 2022 आते आते सरकार बैकफुट पर आ गई। सरकार ने अब फिर से 2030 तक गरीबी हटाने का लक्ष्य रखा है। छत्तीसगढ़, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे कई राज्यों में अब भी गरीबी सबसे ज़्यादा है, जहां यह सिर्फ चुनावी मुद्दा बनता है। हाल ही में गुजरात चुनाव के प्रचार में प्रधानमंत्री मोदी ने गरीबी को मुद्दा बनाते हुए कहा था कि कांग्रेस ने सिर्फ नारा दिया, कांग्रेस अगर काम करती तो गरीबी कब की हट गई होती। गरीबी पर राजनीति करने में कांग्रेस भी पीछे नहीं है। पार्टी के नेता आंकड़ों के हवाले से सरकार और योजनाओं पर लगातार लगातार सवाल उठाते रहे हैं। बजट आने के बाद राहुल गांधी के मित्रों ने राहुल गांधी ने मित्रों के लिए बजट बताया और कहा कि इससे सिर्फ एक फीसदी लोगों को फायदा होगा। दोस्तों, गरीबी बरकरार है, बजट आ रहे हैं, चुनाव हो रहे हैं, लेकिन गरीब सिर्फ चुनावों में ही मुद्दा बनता है, बाकी सब लोग उसे भूल जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.